नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक बार मेरे YouTube channel share with Arup में। तो दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से आप लोगों ने देखा होगा कि Karbi Anglong को लेकर काफ़ी ज़्यादा चर्चा हो रही है। सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और Karbi Anglong के छः इंसर्जेंसी ग्रुप के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया गया है, जिस एग्रीमेंट का नाम बताया जा रहा है Karbi peace accord. तो आखिर इस शांति समझौते में क्या-क्या लिखा गया है, मोटा-मोटी तौर पे इस पे क्या पॉइंट रखा गया है, ये मैं आपको आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ और ये आपके लिए जानना भी काफ़ी ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो इस कहानी की शुरुआत तब से होती है जब मेघालय भी असम का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन 1972 में जब मेघालय असम से अलग हो रहा था तब Karbi Anglong के लोगों से पूछा गया था कि आप किसके साथ जाना चाहते हो, आप मेघालय के साथ रहना चाहते हो या फिर असम के साथ रहना चाहते हो। तो उस वक्त Karbi Anglong के लोगों ने कहा था कि देखो भाई, हम तो असम के साथ ही रहना चाहते हैं, लेकिन हम लोगों को असम के अंदर भी एक ऑटोनॉमस स्टेट का दर्जा चाहिए। लेकिन उस वक्त हमारी सरकार थी कांग्रेस की सरकार, तो हमारी कांग्रेस की सरकार ने इन लोगों को कहा था कि ठीक है चलो हम तुम्हारी बात आगे तक ले जाएंगे, लेकिन बाद में इन लोगों के ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया। इन लोगों को ऑटोनॉमस स्टेट तो नहीं दिया गया, बल्कि इन लोगों को ऑटोनॉमस काउंसिल दिया गया, जिससे कि ये लोग बिल्कुल खुश नहीं थे। ये लोग चाहते थे कि इन लोगों को ऑटोनॉमस स्टेट मिले, इन लोगों के ऊपर खास ध्यान दिया जाए, इन लोगों का डेवलपमेंट हो। और सरकार की इन्हीं लापरवाह रवैये के वजह से Karbi Anglong के कई सारे नौजवानों ने, यानी कि हजारों हजारों संख्या में नौजवानों ने हथियार उठा लिया सरकार के खिलाफ अपनी मांगे पूरी करने के लिए, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं इंसर्जेंसी, जो सरकार के खिलाफ लड़ते हैं अपनी मांगे पूरी करवाने के लिए, अपने ही देश में आतंक फैलाते हैं, एक तरह से आप ऐसा कह सकते हैं। तो अब इस पूरे मामले में मोदी सरकार द्वारा एक बड़ा फैसला लिया गया। दो दिन पहले ही दिल्ली में एक मीटिंग बुलाया गया, जिसमें Karbi Anglong के छह इंसर्जेंसी ग्रुप के लीडर्स मौजूद थे और साथ ही हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह जी भी उस मीटिंग में मौजूद थे और हमारे असम के मुख्यमंत्री डॉक्टर हेमंत बिस्वा शर्मा के साथ जो है ट्राई पार्टी एक जो है एग्रीमेंट साइन किया गया, जिसका नाम दिया गया Karbi peace Agreement. तो अब सरकार और इन संगठनों के बीच क्या एग्रीमेंट साइन हुआ है, उसमें जो है मोटा-मोटी पॉइंट क्या लिखा गया है, ये मैं आपको बताने वाला हूं। तो सरकार ने कहा है कि अगले एक महीने के अंदर आप सभी लोगों को सरेंडर करना होगा सरकार के आगे। दूसरा पॉइंट इसमें यह रखा गया है कि सरकार द्वारा कि आप लोगों के जितने भी कैंप थे, आप लोगों ने जितने भी जंगलों में कैंप वगैरह लगाए थे, वो सब आपको एक महीने के अंदर हटाना होगा। तीसरे नंबर पे यह पॉइंट ये रखा गया है कि इंसर्जेंसी ग्रुप्स के पास जितने भी हथियार थे, वो सारे हथियार उन लोगों को सरकार के सामने जो है सौंपना पड़ेगा, यानी कि सरेंडर करना पड़ेगा। अगला पॉइंट सरकार ने इन लोगों के सामने ये रखा है कि भारत सरकार द्वारा इन लोगों के लिए, यानी कि Karbi Anglong के डेवलपमेंट के लिए, उन्नति के लिए 500 करोड़ रुपया खर्चा किया जाएगा, यानी कि हर साल 100 करोड़ रुपए इन लोगों को दिया जाएगा डेवलपमेंट के लिए। साथ ही असम सरकार द्वारा भी यहाँ 500 करोड़ रुपया खर्चा किया जाएगा, यानी कि हर, अ, साल यहाँ 100 करोड़ रुपया दिया जाएगा Karbi Anglong की उन्नति के लिए। और यहाँ जो है सड़कें भी अच्छी बनाई जाएगी और जो है स्कूल वगैरह हर चीज़ों पे ध्यान दिया जाएगा।
साथ ही सरकार ने यह भी कहा है कि आर्मी, सीआरपीएफ और पुलिस द्वारा यहाँ जो है ड्राइव चलाया जाएगा और जो भी Karbi Anglong में यंग लोग हैं यानी कि यंग नौजवान हैं उनको यहाँ जो है पैरामिलिट्री में भर्ती कराया जाएगा। साथ ही सरकार ने इन लोगों को ये भी ऑफर दिया है कि इन लोगों के खिलाफ जो भी केस चल रहे थे यानी कि जो छोटे मोटे केस थे वो केस बिल्कुल हटा दिया जाएगा, ख़त्म कर दिया जाएगा। और साथ ही जो बड़े केस थे यानी कि जो गंभीर अपराध है उस पर ध्यान दिया जाएगा, केस टू केस नज़र रखा जाएगा, क्या वो केस भी सरकार हटा सकते हैं क्या, उस पर जो है ध्यान दिया जाएगा। अगला जो है पॉइंट सरकार द्वारा रखा गया है कि जो भी यहाँ जो है मिलिटेंट यानी कि इंसर्जेंसी ग्रुप के जो भी लोग थे वो लोग जो सरकार से लड़ते हुए यानी कि सरकार के अगेंस्ट फाइट करते हुए उन लोगों ने अपनी जान दी है, उन लोगों के परिजनों को, उन लोगों के परिवार वालों को पाँच लाख रुपए करके यहाँ जो है हर परिवार को मदद दी जाएगी। तो यही थे वो सारे पॉइंट्स जो एग्रीमेंट में लिखे गए हैं, सरकार द्वारा साइन किया गया है Karbi Anglong में शांति के लिए। और ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी भी था क्योंकि आप जानते हैं अगर आप असम से हैं या फिर जो है आप नॉर्थ ईस्ट से हैं तो आप देख रहे हैं कि काफ़ी लंबे समय से असम में जो है इंसर्जेंसी का जो है मामला चल रहा है। आए दिन यहाँ जो है काफ़ी इंसर्जेंसी जो है एक्टिव हो गए थे। आप रिसेंटली आप लोगों ने देखा होगा कि उल्फा द्वारा या जो है टाटा टी कंपनी को भी धमकी दिया गया था कि जो है असम में असमिया लोगों को ही काम में रखा जाए वरना उनको यहाँ कंपनी चलाने नहीं दिया जाएगा। तो इस तरह के जो है मामले होते रहते हैं जिस वजह से जो है असम में या फिर कह लीजिए नॉर्थ ईस्ट में जो है बाहर से कंपनी आने के लिए डरती है। तो अब भारत सरकार द्वारा Karbi Anglong में शांति के लिए ये एक ऐतिहासिक फैसला लिया गया है। इससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि 1040 यानी कि 1000 से भी ज़्यादा मिलिटेंट्स ने फरवरी महीने में यहाँ जो है सरेंडर कर दिया था और, और अब जो है बाकी लोग भी यहाँ सरेंडर करने जा रहे हैं, यानी कि सारा प्रॉब्लम अब सॉल्व होने जा रहा है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आज का वीडियो हम यहीं पे समाप्त करते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।